ओम श्यान्ती, आठ नवंबर दोहजार चोबिस के एश्वरिय महवाक्य, पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पोइंट्स, बाबा ने कहा, आत्मा भाई-भाई की दृष्टी रख औरों को भी समझाना है, क्योंकि आत्म अभीमानी ना बनने से, तुम्हारे वच्चनों में वो ताकत नहीं रहती, जितना याद में रहेंगे, उतना जोहर बढ़ेगा और बहुतों की बुद्धी में ज्यान बैठता जाएगा, बाब तो सबको रिफ्रेश करने आए हैं, प्रन्तु चलन भी अच्छी होनी चाहिए, भूल हो जाए, तो जट लिखना है, बाबा, हमस से यह भूल हुई, बाब ने कहा हमारा बच्चा बनकर भी भूल करेंगे, तो सो गुणा वृधी हो जाएगी, माया से हारने वाले फिर वही के वही बन जाते हैं, और जो अच्छी रिती पढ़ते, खूब अटेंशन देते, वह उतना ही उच्छ नंबर में जाते हैं, इस जनम के जो भी पाप हैं, वह बाप को सुना दो, तो हलके हो जाएंगे, नहीं तो दिल अंदर खाता रहेगा, कई बच्चे जो सच नहीं बताते, माया उनको एकदम जोर से घूसा लगाती है, माया बड़ी जबरदस्त है, बलवान से बलवान होकर लड़ती है, यह भी बोक सिंग है ना, लास्ट में बाबा ने कहा, अभी तुम पुरुशोत्तम संगम युग पर उत्तम पुरुष बनने के लिए पुरुशार्थ कर रहे हो, तुम्हें बहुत मीठा वा आज्याकारी होकर रहना है, कोई भी अउगुण ना रहे, बाप का बनने से तुमने शुरू सुनना ही बंद कर देते हैं, और अब सुनते हैं महवाक्यों को विस्तार से, मुरली कह सार, मीठे बच्चे, तुम यह राज योग की पढ़ाई पढ़ते हो, राजाई के लिए, यह है तुम्हारी नई पढ़ाई, प्रश्न, इस पढ़ाई में कई बच्चे चलते चलते फ वोक्सिंग में बुद्धी को बहुत कड़ी चोट लग जाती है, चोट लगने का कारण बाप से सच्चे नहीं है, सच्चे बच्चे सदा सेफ रहते हैं, ओम श्यान्ती, यह तो सब बच्चों को निश्य होगा कि हम आत्माओं को परमात्मा बाप पढ़ाते हैं, पांच हजार वर्ष बाद एक ही बार बेहद का बाप आकर बेहद के बच्चों को पढ़ाते हैं, कोई नया आदमी यह बातें सुने तो समझ न सके, रुहानी बाप, रुहानी बच्चे क्या होते हैं, यह भी समझ नहीं सकेंगे, तुम बच्चे जानते हो, हम सभी ब्रदर हैं, वह हमारा बाप भी है, टीचर भी है, सुप्रीम गुरू भी है, तुम बच्चों को यह जरूर ऑटोमेटिकली याद रहेगा, यहां बैठे समझ से होंगे, सभी आत्माओं का एक ही रुहानी बाप है, सभी आत्माई उसको ही याद करती हैं, कोई भी धर्म का हो, सभी मनुष्य मत्र याद जरूर करते हैं, बापने समझाया है, आत्मा तो सब में है ना, अब बाप कहते हैं, देहे के सब धर्म छोड़, अपने को आत्मा समझो, अभी तुम आत्मा यहां पार्ट बजा रही हो, कैसा पार्ट बजाती हो, वह भी समझाया गया है, बच्चे भी नमबरवार पुर्शार्त अनुसार ही समझ से हैं। तुम राज योगी हो ना, पढ़ने वाले सब योगी ही होते हैं। पढ़ाने वाले टीचर के साथ योग जरूर रखना पढ़ता है। एम उबजिक्ट का भी मालूम रहता है। इस पढ़ाई से हम फलाना बनेंगे। यह पढ़ाई तो एक ही हैं। इनको कहा जाता है राजाओं का राजा बनने की पढ़ाई। राज योग है ना, राजाई प्राप्त करने के लिए बाप से योग। और कोई मनुष्य यह राज योग कभी सिखला न सके। तुमको कोई मनुष्य नहीं सिखलाते हैं। पर मात्म तुम आत्माओं को सिखलाते हैं, तुम फिर औरों को सिखलाते हो, तुम भी अपने को आत्मा समझो, हम आत्माओं को बाप सिखलाते हैं, यह याद ना रहने से जोहर नहीं भड़ता है, इसलिए बहुतों की बुद्धी में नहीं बैठता है, तो बाप हमेशा कहते हैं, वह सबका बाप टीचर गुरू है आत्मा को देखना है भले गायन है सेकंड में जीवन मुक्ती प्रंतु इसमें मेहनत बहुत है आत्म अभिमानी ना बनने से तुम्हारे वच्चनों में ताकत नहीं रहती है क्योंकि जिस प्रकार बाप समझाते हैं उस रिती कोई समझाते न कौन फूल है मालूम तो सब पढ़ता है स्कूल में बच्चे 5-6 दरजा पढ़कर फिर ट्रांसफर होते हैं अच्छे अच्छे बच्चे जब ट्रांसफर होते हैं तो दूसरे क्लास के टीचर को भी जट मालूम पढ़ता है यह बच्चे तीखे पुरुशार्थी हैं इन्ह है पार लौकिक पढ़ाई यहां तो ऐसे नहीं कहेंगे यह पहले बहुत अच्छा पढ़कर आए हैं तब अच्छा पढ़ते हैं नहीं उस इम्तिहान में तो ट्रांसफर होते हैं तो टीचर समझेंगे इसने पढ़ाई में मेहनत की हैं तब आगे नमबर लिया है यहां तो है ही नई पढ़ाई जो पहले से कोई पढ़े हुए नहीं है नई पढ़ाई है नया पढ़ाने वला है सब नए है नएों को पढ़ाते है उनमें जो अच्छी रिती पढ़ते हैं तो कहेंगे यह अच्छे पुरुशार्थी है यह है नई दुनिया के लिए नई नॉलेज और कोई पढ़ाने बला तो है नहीं जितना जितना जो अटेंशन देते हैं उतना उच नमबर में जाते हैं कोई तो बहुत मीठे आग्यकारी होते हैं, देखने से ही पता पढ़ता है ये पढ़ाने बला बहुत अच्छा है, इनमें कोई अउगुर नहीं है, चलन से बात करने से मालूम पढ़ जाता है, बाबा पूछते भी सबसे हैं, ये कैसा पढ़ाते हैं, इनमें कोई खामी तो न नहीं हैं, ऐसे बहुत कहते हैं कि हमारे पूछे बिगर समचार कभी नहीं देना, कोई अच्छा पढ़ाते हैं, कोई शुरुड बुद्धी नहीं होते हैं, माया का वार बहुत होता है, ये बाप जानते हैं, माया इनों को धोखा बहुत देती हैं, भल दस वर्ष भी प्रन्तु माया ऐसी जबर्दस्त है, देह अहंकार आया और यह फंसा, बाप समझाते हैं, जो भी पहलवान हैं, उन पर माया की चोट लगती है, माया भी बलवान से बलवान होकर लड़ती है, तुम समझ से होंगे, बाबा ने जिसमें प्रवेश किया है, ये नमबर वन है, फिर नमबर वार तो बहुत हैं ना, बाबा मिसाल करके एक दोका देते हैं, होते तो नमबर वार बहुत हैं, जैसे देली में गीता बच्ची बहुत होश्यार है, है बच्ची बड़ी मीठी, बाबा हमेशा कहते हैं, गीता तो सच्ची गीता है, मनुष्य वह गीता पढ़त प्रन्तु यह नहीं समझ से हैं कि भगवान ने कैसे राजयोग सिखा कर राजाओं का राजा बनाया था। प्रन्तु यह नहीं समझ से उच ते उच श्रीमत भगवत गीता ही गाई जाती हैं। विशे सागर से पार कर देते हैं। कितना फर्क हैं। शास्र पढ़ना तो भक्ती मार्ग हुआ न। बाप कहते हैं यह पढ़ने से मेरे से कोई नहीं मिलते। वह समझ से हैं कोई भी तरफ जाओ। पहुचना तो सबको एक ही जगे हैं। कभी कहते हैं भगवान किस न किस रूप में आकर पढ़ाएंगे। जब बाप को आकर पढ़ाना हैं तो फिर तुम क्या पढ़ाते हो। बाप समझाते हैं गीता में आटे में नमक मिसल कोई राइट अक्षर है जिसमें तुम पकड़ सकते हो। सत्युग में तो कोई भी शास्त्रादी होते ही नहीं। यह हैं ही भक्तिमार्ग के शास्त्र। ऐसे नहीं कहेंगे कि यह अनादी हैं शुरू से चले आते हैं बाप समझाते हैं यह तो ड्रामा अनादी बरोबर हैं। तुमको बाप राजयोग सिखलाते हैं। बाप कहते हैं अभी तुमको सिखलाता हूं फिर गुम हो जाता हूं। तुम कहेंगे हमारा राज्य अनादी था। राज्य वही हैं सिर्फ पावन से बदल पतित होने से न नाम बदल जाता है। देवता के बदले हिंदू कहलाते हैं। अभी तो मनुष्य पतित बन गए हैं तो नाम भी हिंदू रख दिया है। पूछो हिंदू धर्म कब किसने रचा तो बता नहीं सकेंगे। कई तो मर भी जाते हैं। बाप का बनते हैं तो माया की युद्ध चलती है। युद्ध होने से ट्रेटर बन पड़ते हैं। रावन के थे राम के बने। फिर रावन राम के बच्चों पर जीत पहन अपनी तरफ ले जाता है। कोई बिमार हो पड़ते हैं फिर ना वहां के रहते ना यहां के रहते ना खुशी है ना रंज बीच में पड़े रहते हैं। तुम्हारे पास भी बहुत हैं जो बीच में हैं। बाप का भी पूरा नहीं बनते। रावन का भी पूरा नहीं बनते। अभी तुम हो पुरुशोत्तम संगम युगपर। उत्तम पुरुश बनने के लिए पुरुशार्थ कर रहे हो। यह बड़ी समझने की बाते हैं। बाबा पूछते हैं हाथ तो बहुत बच्चे उठाते हैं प्रंतु समझा जाता है बुद्धी नहीं है। भले बाबा कहते हैं शुब बोलो। कहते तो सब हैं हम नर से नाराइन बनेंगे। कथा ही नर से नाराइन बनने की हैं। अज्ञान काल में भी सत्यनारण की कथा सुनते हैं न, वहां तो कोई पूच नहीं सकते हैं, यह तो बाप ही पूचते हैं, तुम क्या समझ से हो, इतनी हिम्मत है, तुम्हें पावन भी जरूर बनना है, कोई आते हैं तो पूचा जाता है, इस जनम में कोई पाप कर्म तो नह नहीं तो दिल अंदर खाता रहेगा, सच बतलाने से हलके होंगे, कई बच्चे सच नहीं बताते हैं, तो माया एकदम जोड से घूसा लगा देती हैं, तुम्हारी बड़ी कड़ी बोक्सिंग है, उस बोक्सिंग में तो शरीर को चोट लगती है, इसमें बुद्धी को बहुत चोट लगती हैं, यह बाबा भी जानते हैं, यह ब्रह्मा कहते हैं, मैं बहुत जन्मों के अंत का हूं, सबसे पावन था, अभी सबसे पतित हूं, फिर पावन बनता हूं, ऐसे तो नहीं कहता हूं कि मैं महात्मा हूं, बाप भी खातिरी देते हैं, यह सबसे जासी पतित है बाप कहते हैं मैं पराए देश पराए शरीर में आता हूं इनके बहुत जनमों के अंत में मैं इसमें प्रवेश करता हूं जिसने पूरे 84 जनम लिये हैं अब यह भी पावन बनने का पुरुशार्थ करते हैं खबरदार भी बहुत रहना होता है बाप तो जानते है न यह बाबा का बच्चा बहुत नजदीक है यह तो बाप से जुदा कभी हो नहीं सकता ख्याल भी नहीं आसकता कि छोड़ कर जाऊं एकदम हमारे बाजू में बैठा है मेरा तो बाबा है ना, मेरे घर में बैठा है बाबा जानते हैं, हसी कुड़ी भी करते है बाबा, आज हमको सनान तो कराओ, भोजन तो खिलाओ मैं छोटा बच्चा हूँ, बहुत प्रकार से बाबा को याद करता हूँ तुम बच्चों को समझाता हूँ, ऐसे ऐसे याद करो बाबा, आप तो बहुत मीठे हो, एकदम हमको विश्व का मालिक बना देते हो यह बात और किसकी बुद्धी में हो ना सके बाब सब को रिफ्रेश करते रहते हैं, सब पुरुशार्थ तो करते हैं, परंतु चलन भी ऐसी हो ना भूल हो जाए, तो जट लिखना चाहिए, बाबा, हमसे यह भूल हो जाती है कोई-कोई लिखते भी है, बाबा, हमसे यह भूल हुई माफ करना हमारा बच्चा बनकर फिर भूल करने से सो गुना वृधी हो जाती है माया से हारते हैं तो फिर वही के वही बन जाते हैं बहुत हारते हैं यह बड़ी बोक्सिंग है राम और रावन की लडाई है दिखाते भी हैं बंदर सेना लि यह सब बच्चों का खेल बना हुआ है। जैसे छोटे बच्चे बेसमझ होते है ना, बाप भी कहते हैं यह तो इनों की पाई पैसे की बुद्धी है। कहते हैं हर एक इश्वर का रूब है, तो हर एक इश्वर बन create भी करते हैं, पालना करते हैं, फिर विनाष भी कर देते हैं, अब इश्वर कोई का विनाष थोड़े ही करते हैं, यह तो कितनी अज्यानता हैं? इसलिए कहा जाता है, गुडियों की पूजा करते रहते हैं, वंडर है, मनुष्यों की बुद्धी क्या हो जाती है, कितना खर्चा करते हैं, बाप उलहना देते हैं, हम तुमको इतना बड़ा बना कर गया, तुमने क्या किया? तुम भी जानते हो, हम सो देवता थे, फिर चक्र लगाते हैं, अभी हम ब्राह्मन बने हैं, फिर हम सो देवता बनेंगे, यह तो बुद्धी में बैठा हुआ है ना, यहां बैठते हो तो बुद्धी में यह नौलेज रहनी चाहिए, बाप भी नौलेज़फुल है ना, रहत भले शान्तिधाम में हैं, फिर भी उनको नौलेज़फुल कहा जाता है। तुम्हारी भी आत्मा में सारी नौलेज़ रहती है ना। कहते हैं इस ग्यान से तो हमारी आखें खुल गई हैं। बाप तुमको ग्यान के चक्षु देते हैं। आत्मा को सृष्टी के आदी मध्यंत का पता पढ़ गया है, चक्र फिरता रहता है। ब्रहमनों को ही स्वदर्शन चक्र मिलता है। देवताओं को पढ़ाने वला कोई होता नहीं। उनको शिक्षा की दरकार नहीं। पढ़ना तो तुमको है जो फिर तुम देवता बनते अब बाप बैठ यह नई नई बातें समझाते हैं। यह नई पढ़ाई पढ़कर तुम उच बनते हो। फ़र्स्ट सो लास्ट, लास्ट सो फ़र्स्ट यह पढ़ाई है ना। अभी तुम समझ से हो। बाबा हर कल पाकर पतित से पावन बनाते हैं। फिर यह नौलेज खला अच्छा, मेठे मेठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्से, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्से, नमस्से, गुड मॉर्निंग, धार्ना के मुख्ये सार, पहली पोईंट, बहुत बहुत आग्याकारी मीठा होकर चलना है, देहे अहंकार में नहीं आना है, बाप का बच्चा बनकर फिर कोई भी भूल नहीं करनी है, माया की बोक्सिंग में बहुत बहुत खबरदार रहना है, अपने वचनों वाक्यों में ताकत भरने के लिए आत्म अभीमानी रहने का अभ्यास करना है, स्मृती रहे, बाप का सिखलाया हुआ हम सुना रहे हैं, तो उसमें जोहर भरेगा, वर्दान, अविनाशी नशे में रहे, रुहानी मजे और मोज का अनुभव करने वाले, ब्रहमन सो फरिस्ता भव, अविनाशी नशे में रहे, रुहानी मजे और मोज का अनुभव करने वाले, ब्रहमन सो फरिस्ता भव, आप ब्रहमन सो फरिस्ते, देवताओं से भी उँचे हुँ, देवताई जीवन में बाप का ज्यान इमर्ज नहीं होगा, पर मात्म मिलन का अनुभव भी नहीं होगा, इसलिए अभी सदा यह नशा रहे, कि हम देवताओं से भी उँच ब्रहमन सो फरिस्ता हैं, यह अविनाशी नशा ही रुहानी मजे और मोज का अनुभव कराने वाला है, अगर नशा सदा नहीं रहेगा, तो कभी मजे में रहेंगे, कभी मूझेंगे, स्लोगन, अपनी सेवा को भी बाप के आगे अर्पित कर दो, तब कहेंगे समर्पित आत्मा, ओम शान्ति, एक जरूरी सुचना, ब्रह्मा कुमारी संस्था ने एक ऐसा इतिहास रचा है, ऐसा कारिय करके दिखाया है, जो आज तक कोई कर नहीं सका। वैसे तो ये सारा कमाल शिव बाबा का ही है, लेकिन ऐसा वंडरफुल कारिय कौन सा है, ये जानने के लिए आज ये वीडियो जरूर सुनें।